नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 21 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चंद्रमा है, वर्षा ऋतु है, आषाढ़ महीने की पूर्णिमा है, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है, योग विष्कंभ है। दिन का जो करण है वह बवा है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट से लेकर पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सात बजकर चौदह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दो बजकर तेरह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा धनु राशि में भ्रमण करेगा। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा मकर राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि के साथ प्रतियोग करने जा रहा है, मंगल हर्षल के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, नेपच्यून के साथ लाभ योग करने जा रहा है, शुक्र और गुरु का लाभ योग होने जा रहा है। उसी प्रकार बुध और हर्षल का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है, रवि के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ द्वितीय भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार बुध और हर्षल का केंद्र योग भी होने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए आज का जो दिन है, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम, उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण अपॉर्चुनिटी आज के दिन आपको मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। सिर्फ घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम थोड़े हो सकते हैं, घूमना फिरना आपका ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में घर से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण खरीदारी हो सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड नहीं करना।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। आप ही के राशि में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ तृतीय भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है और चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आप ही के राशि का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा, अत्यंत शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल, मूड बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार भाग्य का पूरा का पूरा साथ भी मिलता हुआ नजर आएगा। आज के दिन आप बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आएंगे। खास करके आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छे लाभ, अनपेक्षित लाभ मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन घर के जो लोग हैं, खास करके आपके उम्र से छोटे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। आपके व्यय भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ द्वितीय भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है और व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ तृतीय भाव का जो बुध है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन नहीं लेना। हालांकि आज के दिन कुछ कुछ अच्छे अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस वाली बातें या फिर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। आपके लाभ भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। इस प्रकार आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ लाभ भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है।
इस प्रकार द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और अत्यंत शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, उनसे कुछ अच्छी सलाह भी आपको मिल सकती है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट नहीं करना, लेकिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। आपके दशम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ ये चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित रवि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ आप ही के राशि का जो बुध है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चुक सकते हैं। हालांकि आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम या फिर खबर आज के दिन आपको मिल सकते हैं, लेकिन स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन थोड़ा आज के दिन ज़्यादा देखा जाएगा। तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में भी आपको आप जो फाइनेंशियल जो बातें रहेंगी उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव का जो बुध है वह आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है और लाभ भाव में स्थित रवि के साथ आपके भाग्य भाव का जो हर्षल है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आज का जो दिन है किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण काम आज के दिन आप कर सकते हैं। आप बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आएगा, आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल बहुत अच्छा देखा जाएगा। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। जो काम नहीं हो रहे आज के दिन जरूर हाथ में लीजिए। आज के दिन वो पूरे होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। हालांकि आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा आने वाले दो से तीन दिनों में, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके अष्टम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ अष्टम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड छोटी मोटी बातें आज के दिन स्ट्रेस लेवल आपका बढ़ा सकती है, लेकिन बिल्कुल भी चिंता ना करें, कोई किसी बड़ी बातों को लेकर प्रॉब्लम आपको आपके दिन में देखे नहीं जाएंगे। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में अनपेक्षित कुछ लाभ होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। सप्तम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित बुध के साथ सप्तम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है और भाग्य भाव में स्थित शुक्र के साथ सप्तम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और अत्यंत शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज के दिन घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आज का जो दिन है काफ़ी ज़्यादा आप एक्टिव नजर आओगे। खास करके आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम के बारे में निर्णय आज के दिन नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन की काम बिल्कुल नहीं करना। उस प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल और हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ षष्ठ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र करने जा रहा है और षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ आपके अष्टम भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है। दिन काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। खास करके आज के दिन कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह आपकी हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं।
लेकिन खर्चे के ऊपर ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना होगा। भावनाओं में आप बहकर किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अनपेक्षित लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। आपके पंचम भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ आपके पंचम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है और सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके पंचम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और अत्यंत शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आज के दिन जो भी आप काम करोगे उसमें आपको सफलता मिल जाएगी, भाग्य का साथ पूरा का पूरा मिलता हुआ नजर आएगा। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। चतुर्थ भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, क्योंकि काम करना का प्रत्यक्ष रूप में होने में देरी आ सकती है, जिसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन स्ट्रेस टेंशन थोड़ा बढ़ सकता है। इसका परिणाम आपके स्वास्थ्य पर भी हो सकता है। तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है, तो थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। तृतीय भाव में स्थित मंगल हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ आपके तृतीय भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ आपके पंचम भाव का जो शुक्र है वह लाभ योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कुछ अच्छे सलाह भी आपको मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। आने वाले दो से तीन दिनों में खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो दोस्तों ये था दिनांक 21 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।